नमस्ते बच्चों, मेरा नाम पलवी है, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और घर पर अपने ममी पापा को ज्यादा परशान नहीं कर रहे होंगे आज का हमारा विशय है आ की मात्रा, कौन सी मात्रा? आ की मात्रा, बिल्कुल सही आएं पहले हिंदी वन माला का एक बार अभ्यास कर लें अब आप भी मेरे बार दोराएं अ आ इ इ उ उ री ए ए ओ ओ अ अ आहा आप व्याँजन क ख ग घ न ग्य अब आप भी मेरे बाद हो राएं का ख ग घ उंग्य च छ ज ज ज ज न न त ठ द ध ध र न प भ भ भ भ म य र ल व श श स ह तो बच्चों स्वरों को हमने सीख लिया व्याँजनों को भी पढ़ लिया चलो अब कर लें पूरी तयारी आए अब मात्राओं की बारी तो आएए बच्चों अब हम देखें कि जब हम आ की मात्रा को किसी भी व्याँजन के साथ जोडते हैं तो उन्हें कैसे बोला और लिखा जाता है क जमा आ की मात्रा आप ये देख रहे हैं बच्चों यह आ की मात्रा का चिन है एक सीधी रेखा और उसके उपर चट दुबारा देखेंगे एक सीधी रेखा और उसके उपर चट क जमा आ की मात्रा बन गया का ख जमा आ की मात्रा बन गया खा ग जमा आ की मात्रा बन गया गा ग जमा आ की मात्रा बन गया खा च जमा आ की मात्रा बन गया चा इसी प्रकार हम बाकी व्यंजिनों में आज स्वर की मात्रा जोड़ कर उन्हें बोलने और लिखने का अभ्यास कर सकते हैं तो बच्चों, आज हमने स्वर और व्यंजिन का अभ्यास किया आज की मात्रा के चिन को पहचाना और उसका सही उच्चारन सीखा यह समझा कि आज की मात्रा हमेशा व्यंजिन के बाड लगाई जाती है जब किसी भी व्यंजिन के साथ आज की मात्रा जुरती है तो उस व्यंजिन का सुर उचा हो जाता है जैसे क में आज की मात्रा तो बन गया का आ बच्चों आप भी घर पर इसका अभ्यास बार बार कीजियें अब आ की मात्रा के बारे में और हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे मैं आशा करती हूँ कि आप सब को यह वीडियो पसंद आया होगा और आप सब इसे दोबारा जरूर देखेंगे धन्यवाद